नमस्कार दोस्तों, हेल्पफुल चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज हमारा टॉपिक है फोर्थ हाउस, माता का घर, स्थान, सुख परिवार, आपका पब्लिक रिलेशनशिप, राजनीति का भी क्षेत्र ये माना जाता है फोर्थ हाउस। फोर्थ हाउस को हम लोग डिनोट करते हैं, इसका सबसे कारक ग्रह मुख्य स्थान होता है, जी हाँ, चंद्रमा, चंचल मन चंद्रमा। दोस्तों, चैनल को टॉपिक के आगे बढ़ने से पहले एक बात ज़रूर है, प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को। यहाँ पे नीचे चैनल के नीचे एक रेड बटन होगी, उसको क्लिक कर दीजिए और एक बेल भी होगी, उसको भी क्लिक कर दीजिएगा, तो आपको जो भी मैं नई वीडियो डालूंगा तुरंत अपलोड हो जाएगी, अपडेट हो जाएगी, आपको पता चल जाएगा कि मैंने ये वीडियो डाली है, तो आप तो उसको देख सकेंगे। और दोस्तों, मैं आपको सबसे पहले कहा, दोस्तों आपका जो भी चैनल चल रहा हो, आप कोई भी ASTROLOGY चैनल देखते हैं, अच्छा है, बेस्ट है, देखिए, आपको जहाँ समझ में आए वहाँ देखिए। दोस्तों प्लीज़ अगर आपको कोई भी क्वेरी भेजना हो, फिर फ्री ऑफ कॉस्ट है चैनल को देखना, फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप देखिए वीडियो और आपको कोई भी क्वेश्चन है, कुछ भी पूछना हो, प्लीज़ अपनी date of birth, mail ID सब दे दीजिए और मुझे मेल कर दीजिए। मेरी मेल आईडी है Nitin five four nine at the rate Gmail dot com. कोई भी क्वेश्चन पूछना हो मेल कर दीजिए मुझे, मैं रिप्लाई कर दूंगा। फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई भी फीस नहीं है आपसे ली जाएगी और ना ही लेंगे हम लोग। हमारा काम है सोशल का वर्क करना, ठीक है दोस्तों। और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। अब टॉपिक में आते हैं फोर्थ हाउस। फोर्थ हाउस क्या होता है? बेसिकली फोर्थ हाउस होता है आपके माता का। आपके जीवन में आपकी मम्मी बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, बहुत से लोगों के जीवन, सभी के जीवन में मम्मी का स्थान बहुत ही इंपॉर्टेंट रहता है। तो दोस्तों हम लोग अब शुरुआत करते हैं कि भाई फोर्थ हाउस की क्या वैल्यू होती है। देखिए दोस्तों, हम आपको बता रहा हूँ कि कुंडली के एक, चार, सात, दस घरों में फोर्थ हाउस बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है। क्योंकि दोस्तों अगर आपके जीवन में आकर आपको पैसा चाहिए, सरकारी नौकरी चाहिए, जी हाँ दोस्तों, इसमें हम आपको मैं आपको बता दे रहा हूँ कि सरकारी नौकरी मिलने में भी चंद्रमा का बहुत बड़ा योगदान होता है। पूछ आप लोग पूछेंगे ऐसा क्यों? <coughs> सॉरी, चंद्रमा जो ग्रह होता है उसमें सरकारी नौकरी का स्थान इसलिए होता है क्योंकि दोस्तों सरकार का कारक जो होता है, सरकार का जो कारक होता है वो दो ग्रह होते हैं। पहला होता है सूर्य होता है और दूसरा आपका, हम आपको बता रहे हैं चंद्रमा। जी हाँ दोस्तों, ध्यान कर लीजिए, अगर आपको सरकारी नौकरी चाहिए तो आपको सूर्य और चंद्रमा जरूर साथ में देखना है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि पूरी सरकारी नौकरी इन्हीं दो ग्रहों से मिल जाएगी, नहीं नहीं नहीं, ये इस बात में कॉन्ट्राडिक्शन है। ये अभी प्रूफ भी मैं आपको कर दूंगा कि मैं अभी आपको मैं सरकारी नौकरी की मैं बहुत ही रिसर्च कर रहा हूँ। बहुत जल्दी एक ऐसी वीडियो मैं आपको लोगों को दूंगा कि आप लोग चाहे वो फार्मूला किसी भी उसमें अप्लाई कर लें, आपको पता चल जाएगा कोई नौकरी है कि नहीं और नौकरी है। दोस्तों आपको यहाँ देखिए, अगर यहाँ पे कोई भी ग्रह बैठेगा तो वो यहाँ से सीधे आपके टेंथ हाउस यानी कि नौकरी के भाव को जरूर देखेगा।
अगर यहाँ पे बैड प्लेनेट बैठता है तो आपको नौकरी आने में या आप नौकरी करते हो बाद में छूट या छोड़ देते हो तो ये सिर्फ बैड प्लेनेट का ही असर होता है। तो प्लीज़ दोस्तों फोर्थ HOUSE में ज़रूर देखिए। और हाँ दोस्तों, फोर्थ HOUSE में हम लोग ये देखते हैं कि यहाँ पे कौन सी राशि लिखी है। जैसे यहाँ पे चा, चार नंबर लिखा है यानी कर्क राशि है और यहाँ चंद्रमा है, तो उस व्यक्ति की माता बहुत ही अच्छी होगी, बहुत पैसे वाली भी हो, घर से संबंध रखती होगी, उसके बच्चे भी बहुत अच्छे होंगे। अगर यहाँ पे कोई शत्रु राशि आ जाती है, जैसे कि यहाँ पे हम ये कह देते चंद्रमा का शत्रु कौन है, अगर आप हम बताइए चंद्रमा का शत्रु कौन है। यहाँ पे अगर यहाँ बुध तीन नंबर या छः नंबर लिखा होता और यहाँ पे चंद्रमा बैठ बैठा होता तो बुध ज़रूर नुकसान पहुँचाता आपकी माता का, और आपकी माता भी जो होती है वो थोड़ी सी आपसे उनकी नहीं पड़ती। और राहु होता तो नुकसान पहुँचाता, शनि होता तो नुकसान पहुँचाता, तो इस तरह से थे। और दोस्तों ये चौथा घर जो होता है ये राजनीति का भाव भी होता है। चौथे घर में को हम लोग ये कहते हैं कि पब्लिक सर, ये जो आम जनता होती है वो चौथे घर में आते हैं। तो यहाँ से अगर जो राजनीति करना चाहते हैं तो उनका फोर्थ और टेंथ HOUSE ज़रूर देखा जाता है। ठीक है दोस्तों, तो अगर यहाँ पे चौथे घर में चंद्रमा के फ्रेंड बैठे हैं, यहाँ पे बेस्ट चंद्रमा रिजल्ट कब देगा, जब आपका चंद्रमा में मून प्लस मार्स यानी कि चंद्र और मंगल बैठे हों तो आपको इसको कहते हैं लक्ष्मी योग, तो आपके पास पैसा ही पैसा है। अगर यहाँ पे मून और चंद्र जुपिटर बैठते हैं तो भी इसको कहते हैं गज केसरी योग, तो इसके पास भी पैसा। ध्यान रखना चाहिए कि बस जो ग्रह बैठे हों वो चंद्रमा के फेवर के हों, यानी कि मित्र राशि के हों या खुद की राशि में या ओन राशि में जो भी हो वो मित्र वाले हों। एनिमी प्लेनेट में बैठेंगे तो ये योग नल हो जाएगा, आधा हो जाएगा और साथ साथ कभी कभी निगेटिव भी इफेक्ट देगा। तो प्लीज़ दोस्तों ये जो वो योग बनते हैं उसका आपको जो अच्छा ये योग देते हैं, अगर ये ख़राब दे रहे हैं, ख़राब देंगे तो उसका बैड वर्स्ट दे देंगे। मून मैंने कई ऐसी कुंडली में आपको उदाहरण में बता सकता हूँ कि मून मार्स है लेकिन फिर भी वो जीवन में सक्सेस नहीं, उनके में पैसे की कमी है। तो दोस्तों ये रहा था मेरा fourth house. Fourth house please दोस्तों। और हाँ, फोर्थ HOUSE में अभी मैंने एक चीज़ और नहीं बताई कि इसको पारिवारिक सुख, आपको मकान कब खरीदना है, गाड़ी कब खरीदना है, तो फोर्थ HOUSE से ही देखा जाता है कि आप कब गाड़ी खरीद पाओगे, कब नहीं पाओगे। इस पे जो बैठे ग्रह या इस पे बैठे जो राशि आती है, जो राशि नंबर आता है, उसकी ग्रह अंतर्दशा या महादशा, सूक्ष्म दशा या प्रत्यांतर दशा में ही आप अपने कार्य यानी कि सुख की चीज़ खरीदते। चौथा घर जो होता है वो सुख की चीज़ें होती है। आपकी सुख में क्या कमी है, अगर आपके जीवन में टेंशन हो रहा है तो यानी कि आपके सूर्य चंद्रमा कहीं ना कहीं ख़राब है। तो दोस्तों आप लोग ध्यान रखिए। हाँ, और ये सरकारी नौकरी जिनको पाई उनको चंद्रमा, क्योंकि अगर चंद्रमा बहुत चंचल होता है, वो अगर आपको कॉन्सेंट्रेशन ही नहीं पावर है तो आप लोग अपनी स्टडी कैसे पढ़ोगे, लंबी लंबी बुकें कैसे पढ़ोगे। तो ये सब चीज़ें बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, टेंशन नहीं होनी चाहिए, तो चंद्रमा थोड़ा स्ट्रांग होना चाहिए। तो दोस्तों ये था मेरा चैनल की बातें, फोर्थ HOUSE और फोर्थ HOUSE माता का घर, मकान, पारिवारिक सुख। तो दोस्तों अब अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। कोई भी क्वेरी हो तो मेरे mail ID Nitin five four nine at the rate Gmail dot com में दे, दे भेज दीजिएगा, फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई भी पैसा नहीं लग रहा है। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दोस्तों प्लीज़ हेल्पफुल चैनल को सपोर्ट करिए, सब्सक्राइब आपके प्यार की ज़रूरत है। धन्यवाद दोस्तों।